मैं नाम है कुल भूशुन और आप देख रहे हैं कि बड़ और आज के इस वीडियो आपको पताने वालों को लेटेस इस्टेबल और अपने ही फोन की कस्टम रॉम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि कहीं लोग होते हैं कंफ्यूज गलत रॉम डाउनलोड कर लेता है या फ कस्टम रॉम और उसको फ्लैश करना चाहता है तो इस वीडियो का एंड तक देखते रही है तो यह पूरी सीरीज मैंने बना रखें से पहले बताया था कस्टम रिकवरी कैसे इंस्टॉल करता है उसके लिए आपको डेस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इसके बाद जो व पॉइंट है कि आपको फोन कितना पॉपुलर है क्या उसके लिए कस्टम रॉम है यह फिन नहीं तो यहीं मेरा पहला पॉइंट है क्योंकि कुछ ऐसे स्मार्फोन नहीं नहीं होते और कोई उनके लिए कस्टम रॉम नहीं डेवलब करता है तो सबसे पहला आपको गूगल पर सर्च कर लेना होगा अपने फोन के साथ कस्टम रॉम लगा कर जैसे कि मैरा रेडवी नोट फाइव मैं लिखुआ कस्टम रॉम फोर रेडवी नोट पाइव तो अगर आपको रॉम मिल जाती एक तो समझ लिए आपके फोन के लिए एवलेवल है या फिर आप सिंपली आप चेक कर सकते हैं लाइने जो एस के लिंक दे दूँगा आप वहाँ पर आपको सभी स्मार्ट फोन के लिश्ट मिल जाएगे अगर उस स्मार्ट फोन के लिए आपका फोन आता है तो समझ लिए आपके लिए बहुत सारी कस्टम रॉम एवलेबल है तो इसलिए यह सब से भेश मेठेडस है कस्टम लॉम चैक करने के लिए यह थो पता चलिए कि हमारे फॉन के लिए ऐसी मिलते है और उसमा आपको सभी smartphone के लिए लगो कि मिल जाती है जो कि popular है मतलब उन smartphone के लिए अगर अवैलबल है तो आपको इस website पर वो मिल जाएगी तो लाइने जो ऐस पैस्ट है stability के लिए और performance के लिए जी हाँ stability और performance आपको काफी अच्छी मिलेगी थोड़ा सा आपको इसमें कस्टमाइजेशन नहीं मिलेगा कस्टमाइजेशन कम है इसमें तो आप अगर और परफॉमेंस जाते तो आप इस OS के लिए जा सकते हैं तो दूसरी रॉम की बात करूं तो वह है रेसरेक्शन रिमिक्स तो यह मेरी फैवरेट है इसमें बहुत सारा आपको कस्टमाइजेशन मिलता है बिना रूट करें और बिना ही इसमें एक्सको इंस्टॉल करें तो काफी सारी कस्टमाइजेशन मिल जाती जो बाकी रॉम में शायद आपको कम मिलती है, तो इसमें भी आपको stability मिलेगी, performance भी काफी अच्छी मिलेगी, तो आपको check कर लेना हो, कौन से आपके लिए best है, जो next ROM है वो है AOSP extended, या फिर इसको AEXP कहते है, तो ये ROM भी काफी अच्छी है, resurrection remix के तरह ये performance, stability, और आपको इसमें बहुत सारी customization मि मिल जाती है, 4th ROM के बात करो, तो वो है MIUI, तो MIUI काफी सारे smart phones के लिए available है, चाहे वो उनका खुद का ही ना हो, जैसे कि Moto का हुआ, या फिर बाकी smart phone होते है, तो आप इसके लिए भी देख सकते हैं, 5th ROM के बात करो nitrogen OS, तो मेरी लिस्ट में जो भी operating system मैंने बता है, इसमें आ अतलब यह है कि इसमें आपको बहुत जल्दी latest Android version मिल जाते है, तो nitrogen OS इस मामले में काफी अच्छा है, इसमें भी आपको थोड़ी बहुत customization मिल जाएगी, थोड़ी बहुत ने, इसमें भी आपको अच्छी सारी customization मिल जाती है, stability के बारे में नहीं कहा सकते, बैटरी बैक नहीं है, तो अगर आप final build डालता है, जैसे कि अभी नोगट में, आपको final builds मिल चुका है, तो उसमें आपको stability काफी अच्छी मिलेगी, बैटरी बैक भी काफी कमाल का मिलेगा, यह मेरी best custom ROMs की जो मैं अक्सार यूस करता हूँ, आप इनके अलावा भी check कर सकता है, अगर आ मिलता है, महाँ पर जाकर आप अपने smartphone का नाम लिखकर search कर सकता है, और काफी सारी आपको ROMS महाँ पर मिल जाएगी, इसरे point के बात करें, वी O L T की, तो ऐसा होता है, बहुत सारी ROMS में, वी O L T का support नहीं होता है, तो आपको check कर लेना हुआ कि उस ROM में, वी O L T का support मिलेगा नहीं, तो आप XDA developer पर अगर आप अपने smartphone और उस ROM का नाम लिखें, तो महाँ पर जो उसके specifications आएंगे, तो महाँ पर आपको पता चल जाए कि इसमें, वी O L T का support मिलता है, और आपका Jio यूज करते हैं, या फिर कोई और सा operator, क्योंकि सभी में आप वी O L T आने लगा है, त तो अगर आप VOLT यूज करते हैं, तो आप कोई सा भी custom ROM इंस्टॉल कर रहे हैं, तो सबसे पहले उसका review देखें, कि जो भी आप build डाल, install कर रहे हैं, क्या उसमें battery backup, कैसा उसमें optimization कर गया है, और कैसे performance बगारा उसमें मिलती है, तो आप YouTube पर काफी सारी videos मिल जाती है, तो आप उस build का review देख सकते हैं, ताकि आपको best performance और best custom ROM मिल जाए, और फिफ्ट पॉइंट की बात करें, ओपन जी एपस की, तो ओपन जी एपस जो होता है, उसमें आपको Google's के framework इंस्टॉल करने पड़ते हैं, साथ में Google's की applications भी इंस्टॉल करनी पड़ती है, क्योंकि उसमें आपको play store वगेरा नहीं मिलेगा, नहीं Google framework, नहीं Google play service वगेरा मिलते हैं, तो इसलिए आपको opengf install करने पड़ते हैं, इसे download करने के लिए अगर आप इसकी official website पर जाते है, तो वो आपको पूछता है, तो पूछेगा, आप कौन से Android version के लिए custom ROM डाउनलोड कर रहा है, जैसे वो select कर लिए जैसे कि ARM 64, अगर आपको अपने phone के architecture के बारे में नहीं पता, तो आप opengf की application official आप उसको install कर सकता है, उसकी link आपको description में दे दूगा, वहां से जाकर उसको install कर सकते हैं, अगर आप उसको install करेंगे, तो आप वहीं से आप अपने opengf download कर सकते हैं, तो उसमें जैसे ही आप खोलेगे, मैं यहाँ पर side में वोकर आपको screen recorder में आपको दिखा देता हूँ, कुछ इस तरह से खुलेगा, आपको यहाँ पर permission देने के बार, तो आपको आपको architecture detect कर लेगा, तो जैसे कि मेरे phone में architecture जो है, वो ARM64 automatically detect कर लिया, तो उससे आपको पला चल जाएग आपका smartphone ARM64 architecture पर based है, तो फिर आप official website से download कर लिए या फिर आप यहीं पर next जाकर अपने custom ROM के Android version को select करकर next करके उसको download कर सकते, तो अभी इसमें पूछेगा, आपको Pico download करना है, मीनी करना है, या फिर micro या फिर आपको बहुत सारे stock वगेरा के variants मिलता है, तो आपको बता दू यह play store पर जाकर download कर सकते है, simply, अब बात करते है, मीनी, micro यह सब क्या है, तो बस इसमें आपको Google के application बढ़ती जाते है, जैसे YouTube आपको pre-install मिल जाएगा, फिर आपको गूगल प्ले गेम, movies वगारा pre-install मिल जाएगी, तो मैं आपको recommend करूंगा, या पिको install करिए, उसमें आप flash करेंगे, तो इसमें पूछेगा, आप कौन-कौन से application install करना चाहता है, तो आप अपने मर्जी से वो select कर सकते है, तो मेरे इसाफ साथ आप पी को install करेंगे, वो best रहेगा, तो I hope आपको पता चलिए, कैसा custom ROM डाउनलोड करनी है, और कैसा आपको open g apps डाउनलोड करने है, तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई है, इसा like कर, टॉपर फ्रेंस के साथ इसको share कर दो, कोई problem या suggestion हो, तो नीचे comment कर दो, और अपने चैनल को subscribe नहीं कर दो, अगर आपका Android customization में थोड़ा बहुत भी interest है,